Fitter Fighter चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम करने वाले हैं फिटर के 45 क्वेश्चन बहुत ही जल्द, जो हमारे आने वाले एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो आइए मिलकर हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, किस फायर पर कभी भी पानी का प्रयोग नहीं करना चाहिए? देखिए लिखा हुआ है, आप साथ में पढ़ते जाइए। तो इसमें जो हमारी ऑयल वाली फायर होती है उस पर पानी का प्रयोग कभी नहीं करना चाहिए। और जो ऑयल वाली फायर होती है वो बी ग्रेड वाली फायर होती है, तो बी ग्रेड वाली फायर पर कभी भी पानी का प्रयोग नहीं करना चाहिए। सेकंड क्वेश्चन, आग किसका मिश्रण है, यानी फायर में क्या क्या मिला होता है? तो फायर में मिला होता है ताप प्लस ईंधन, ईंधन प्लस ओ टू। अब देख लेते हैं कौन कौन सी है। पहले वाले देखिए ताप, टेम्परेचर, दो चीज़ डबल हो गई है इसमें, इसलिए पहला आंसर नहीं होगा। ताप, वायु, ऑक्सीजन, इसमें देखिए वायु और ऑक्सीजन डबल हो गया, इसलिए ये आंसर भी नहीं होगा। ताप, ईंधन, ऑक्सीजन, देखिए इसमें सी आंसर राइट आंसर होगा क्योंकि इसमें तीनों चीज़ें लिखी हुई हैं, ताप, ईंधन, आयु, oxygen, temperature, fuel plus oxygen, इधर ऑक्सीजन लिखना चाहिए था, ये इंग्लिश में गलत टाइपिंग हो गया, इसलिए इसका थर्ड आंसर सही आंसर हो जाएगा। स्टील रूल की ब्रिटिश लीस्ट काउंट है, इधर हमें बताना है स्टील रूल की ब्रिटिश लीस्ट काउंट क्या है। तो स्टील रूल की मीट्रिक लीस्ट काउंट 0.5 mm होती है और ब्रिटिश लीस्ट काउंट एक बटे चौंसठ इंच होती है। इंच में दो कॉमा लगते हैं तो मैंने एक कॉमा लगा दिए हैं, तो इसका आंसर थर्ड आंसर एक बटे चौंसठ इंच सही होगा। यदि मीट्रिक पूछा जाता तो इसका answer zero point five M M होता। अगला, त्रिभुज के अंदर कौन सी सेफ्टी चिन्ह बना होता है? ये मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ कि त्रिभुज के अंदर जो सेफ्टी साइन होते हैं उसे हम वार्निंग सेफ्टी साइन कहते हैं। देख लीजिए वार्निंग चेतावनी, इसमें थर्ड दिया है, which safety sign is in the triangle, यानी ट्रायंगल के अंदर कौन सा सेफ्टी साइन होता है, वार्निंग सेफ्टी साइन होता है। तो इंग्लिश वाले भी इंग्लिश पढ़ करके कर सकते हैं, हिंदी वाले तो कर ही रहे हैं। इसका फोर्जिंग शॉप में किस रूल का प्रयोग करते हैं, which rule is used in forging shop, यानी फोर्जिंग शॉप में किस रूल का उपयोग होता है। तो फोर्जिंग शॉप में गर्मी वाला काम होता है और गर्मी वाले काम के लिए कॉपर से बना हुआ रूल बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो इसमें ब्रास रूल इसका सेकंड आंसर राइट आंसर होगा क्योंकि इस पर गर्मी का प्रभाव नहीं पड़ता है। स्केल के बारे में सही कथन है, हमें स्केल के बारे में बताना। एक होता है रूल, रूल रूल से हम जो है डायरेक्ट मेजरमेंट करते हैं और स्केल से हम अनुपातिक या जो माप को बड़ा छोटा करना होता है। तो रेशियो मेजरमेंट, ये रेशियो मेजरमेंट का मतलब होता है अनुपातिक माप। तो हिंदी वाले अनुपातिक माप लगाएंगे, इंग्लिश वाले रेशियो मेजरमेंट लगाएंगे। रेशियो मेजरमेंट में हम स्केल के द्वारा कार्य कर सकते हैं जो ड्राइंग और रेखा चित्र में प्रयोग किया जाता है। स्केल का मटेरियल क्या होता है, तो जो हमारा स्केल होता है नायलॉन या बेकेलाइट का बनाया जाता है। नायलॉन बेकेलाइट में बहुत छोटा सा स्केल होता है सफ़ेद रंग का, ये हमारे जो पटवारी वगैरह होते हैं जो ज़मीन को नापते हैं उसका यूज करते हुए आप देख सकते हैं।
ट्राई स्क्वायर का कार्य है, यानी ट्राई स्क्वायर जो होता है हमारा गुनिया होता है, ये क्या कार्य करता है, तो ये 90 डिग्री को चेक कर सकता है। देख लीजिए पहले में दिखा 90 डिग्री मापना, माप तो ना, मापता तो नहीं है, गलत आंसर हो जाएगा। 90 डिग्री चेक करना सेकंड आंसर इसका राइट आंसर होगा, दोनों हो नहीं सकता, कोई नहीं इसका होगा नहीं, तो 90 डिग्री चेक करना इसका राइट आंसर हो जाएगा। ट्राई स्क्वायर का साइज किससे लिया जाता है, तो ट्राई स्क्वायर का साइज जो है कि इस प्रकार से स्टॉक होता है मोटा वाला, तो एक तो हम इसमें आंसर ये कह सकते हैं कि जो ब्लेड है तो ब्लेड की लंबाई से कह सकते हैं, या स्टॉक के अंदरूनी सिरे से ब्लेड के बाहरी सिरे तक ये भी कह सकते हैं। तो ब्लेड की लंबाई से दिया है, इसमें वो वाला आंसर नहीं दिया है जो होता है स्टॉक के अंदरूनी सिरे से इधर से ब्लेड के बाहरी सिरे तक, ये भी राइट आंसर हो सकता है। अब हम अगला क्वेश्चन करते हैं, कैलिपर या डिवाइडर का साइज किससे लिया जाता है? कैलिपर या डिवाइडर का साइज उसकी लेग की लंबाई से लेते हैं। नोक से नोक के बीच की दूरी गलत आंसर है, लेग की चौड़ाई गलत है आंसर, रिवेट के सेंटर से ग्रेजिंग पॉइंट के बीच की दूरी ये सही है, रिवेट से पिवट के, तो ये चौथा आंसर गलत है, तो थर्ड आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला करते हैं, सिलेंड्रिकल जॉब का सेंटर किससे द्वारा निकाल सकते हैं? किसी सिलेंड्रिकल जॉब का सेंटर हम चार पांच विधियों से निकाल सकते हैं। हम देख लेते हैं, बर्नियर कैलिपर से तो नहीं निकलेगा, माइक्रोमीटर से नहीं निकलेगा, बर्नियर हाइट गेज से निकल जाएगा क्योंकि इसमें हमारा जो है स्क्राइबर लगा होता है, इससे हम मार्किंग कर लेंगे बर्नियर हाइट गेज से। स्टील रूल से नहीं निकलेगा, इसमें बर्नियर हाइट गेज दिया, इसके बाद हम जेनी कैलिपर से भी इसका सेंटर निकाल सकते हैं और सेंटर हेड से भी निकाल सकते हैं, बेल पंच से भी निकाल सकते हैं। खैर इसमें वो ऑप्शन नहीं है। आयताकार या वर्गाकार जॉब का सेंटर हम किस विधि से निकाल सकते हैं? ये नया क्वेश्चन है, वेरी वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, ये किताबों में आपको नहीं मिल सकता है, मैं आपको बता देता हूँ। ये आयताकार वर्गाकार जॉब का सेंटर उसके डायगोनल या विकर्ण को मिलाकर निकाला जाता है, जो मैंने निकाल के दिखा दिया है। विकर्ण लंब एवं विकर्ण खींचकर, विकर्ण खींचकर, तो इसका सेकंड आंसर राइट आंसर होगा विकर्ण को खींचकर। अगला क्वेश्चन करते हैं, अनियमित आकार के जॉब की मार्किंग किस विधि से करते हैं? यानी जो जो हमारे बेडोल होते हैं, जैसे देखिए इसमें डी रेगुलर जॉब्स, यानी जो हमारे रेगुलर जॉब नहीं अनियमित आकार की जॉब होती है उसमें सेंटर लाइन मेथड का प्रयोग किया जाता है। जब कोई जॉब टेढ़ा मेढ़ा होता है तो उसमें बीच में एक सेंटर लाइन डालकर हम मार्किंग करते हैं और हम जॉब की मार्किंग पूरी कर लेते हैं। मार्किंग के लिए किस टूल का प्रयोग करते हैं जो लाइनें खींचता है, इसे हम स्क्राइबर कहते हैं। इसका पॉइंट एंगल 12 से 15 डिग्री होता है। स्क्राइबर का पॉइंट एंगल देखिए मैंने अभी बता दी, इसका बी आंसर राइट आंसर होगा 12 से 15 डिग्री, 12 से 15 डिग्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहते हैं, सेंटर हेड द्वारा कम से कम कितनी लाइनें खींचकर गोल जॉब का सेंटर निकाल सकते हैं? सेंटर हेड के द्वारा कम से कम दो लाइनें खींचकर, देखिए एक लाइन हम ऐसी खींचेंगे सेंटर हेड द्वारा और दूसरी लाइन हम ऐसी खींचेंगे तभी सेंटर का पता चलेगा। तो कम से कम कितनी लाइनें खींचना पड़ेंगी, दो लाइनें, अधिकतम तो तीन भी खींच सकते हो, चार भी खींच सकते हो। प्रिक पंच का कोण कितने डिग्री होता है, तो प्रिक पंच का कोण तीस डिग्री होता है। इसका जो है थर्ड आंसर राइट आंसर होगा। सरफेस गेज सरफेस गेज का दूसरा नाम है, हमें ये बताना है सरफेस गेज। सरफेस गेज को हम क्या कहते हैं? सरफेस प्लेट गलत आंसर है, स्क्राइबर गलत है, मार्किंग ब्लॉक, तो इसे हम स्क्राइबिंग ब्लॉक या मार्किंग ब्लॉक के नाम से जानते हैं। तो इसका सी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। सरफेस गेज की गाइड पिनों का क्या कार्य है मैं कई बार बता चुका हूँ पिछले वीडियो में भी। बेस के सहारे समांतर लाइनें खींचने के लिए हम गाइड पिनों का उपयोग करते हैं। इसमें इस तरीके से बेस रहता है और बेस में दो पिनें लगी रहती हैं जिसे हम गाइड पिनें कहते हैं। ये आर पार निकली हुई रहती हैं दो पिनें, इसे गाइड पिनें कहा जाता है। अगला बी ब्लॉक पचास oblique five dash five A I S में चालीस क्या है? ये चालीस जो लिखा हुआ है पाँच डैश चालीस, ये हमारा बी ब्लॉक का साइज है जिसमें हमारे कम से कम और अधिकतम अधिक कितने जॉब व्यास का जॉब बांधा जा सकता है। तो अधिकतम चालीस एम एम व्यास का और कम से कम पाँच एम एम व्यास का जॉब बन सकता है। तो चालीस जो है अधिकतम व्यास को दर्शा रहा है, यानी कि हम चालीस एम एम व्यास का अधिकतम जॉब बांध सकते हैं इसके अंदर। इसका एंगल प्लेट का क्या कार्य है? एंगल प्लेट का कार्य होता है जॉब को 90 डिग्री बांधने के लिए। तो पहले नंबर पर चेक करना दिया गलत है, मेजिंग करना लिखा है 90 डिग्री में क्लैंपिंग करना, तो इसमें जो है थर्ड आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा। Work of angle plate. Surface plate का कार्य है वर्क ऑफ सरफेस प्लेट, यानी सरफेस प्लेट का क्या कार्य होता है? सरफेस प्लेट का surface plate, surface checking, surface job की marking, surface checking, small job marking. तो देखिए इसमें थर्ड आंसर में सारा कुछ है, सरफेस की चेकिंग और छोटे छोटे जॉबों की मार्किंग भी कर सकते, surface checking and small job marking, तो इसका थर्ड आंसर राइट आंसर हो जाएगा। कॉम्बिनेशन सेट के किस हेड के द्वारा किसी भी कोण को माप सकते हैं और चेक भी कर सकते हैं? तो जो हमारा चांदा वाला हेड होता है इसमें किसी भी कोण को चेक किया जा सकता है और मापा जा सकता है, इसे हम प्रोटेक्टर हेड या चांदा वाले हेड के नाम से जानते हैं। तो इसके द्वारा किसी भी कोण की चेकिंग, तो सेकंड आंसर राइट आंसर हो जाएगा। पंच की हार्डनेस कितनी होती है? तो पंच की हार्डनेस पचपन से उनसठ होती है। ये पा की ट्रिक में आप समझ सकते हो, पा से पंच और पचपन, पा से पचपन भी होता है। सरफेस प्लेट साधारणतः बनी होती है, सरफेस प्लेट साधारणतः किसकी बनी होती है? तो सरफेस प्लेट तीन मटेरियल की होती है, कास्ट आयरन की होती है, ग्रेनाइट की होती है और कांच की होती है, लेकिन नॉर्मली कास्ट आयरन की बनी होती है, तो कास्ट आयरन का राइट आंसर हो जाएगा। हम नेक्स्ट स्लाइड सेलेक्ट। अगला हम क्वेश्चन, हम 25 क्वेश्चन कर चुके हैं और हम ये 26 नंबर वाला क्वेश्चन कर रहे हैं, इसमें कंफ्यूजन होने वाली बात नहीं है, ये वन नंबर हम मिटा देते हैं। दो शाफ्टों एक सीध में जोड़ने वाले पार्ट का नाम क्या होता है? दो शाफ्टों को एक सीध में जोड़ता है उसे हम कपलर या कपलिंग के नाम से जानते हैं। बेयरिंग जो है घर्षण को कम करता है, तो ये गलत आंसर हो जाएगा। जो सपोर्टर होता है ये तो अलग चीज़ लिखी हुई है, पुली होती है ये शाफ्टों को नहीं जोड़ती है, ये ट्रांसमिशन ऑफ पावर में बेल्ट को चढ़ाने के काम आती है, तो इसलिए इसका कपलर या कपलिंग आंसर हो जाएगा। कम लोड और अधिक स्पीड के लिए, कम लोड और अधिक स्पीड के लिए हम किस बेयरिंग का प्रयोग करते हैं? तो कम लोड और अधिक स्पीड के लिए बॉल बेयरिंग का प्रयोग किया जाता है, इसका राइट आंसर बॉल बेयरिंग हो जाएगा। यदि अधिक लोड और अधिक स्पीड हो तो इसका रोलर बेयरिंग होगा, और कम लोड और कम, कम स्पीड हो तो बुश बेयरिंग सही आंसर होगा। अगला है इसमें पच्चीस एस सेवन पी सिक्स में कौन सा फिट है? तो ये मैंने ट्रिक बता दी थी कि एस सेवन एच के साथ पी अक्षर यदि लिखा होता है, P Q R S T U W X Y Z, इसमें इंटरफेरेंस फिट होता है, इसका फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाएगा, जो मैं पिछले वीडियो में ट्रिक बता चुका हूँ।
पार्ट बी पार्ट का नाम बताओ, इसमें हमें बताना है कि बी पार्ट कौन सा है। तो देखिए बी पार्ट जो है ये टैंक दिखाई गई है, तो इसका answer tank answer right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, निम्न चित्र में अधिकतम इंटरफेरेंस बताओ। अधिकतम इंटरफेरेंस का मतलब होता है न्यूनतम अलाउंस। अधिकतम इंटरफेरेंस का जो सूत्र होता है वही न्यूनतम अलाउंस का होता है। तो न्यूनतम अलाउंस का सूत्र होता है होल का न्यूनतम। देखिए इसमें होल का न्यूनतम क्या है, ये हमारा होल का साइज लिखा हुआ है। होल का न्यूनतम होगा बीस पॉइंट जीरो टू वन और शाफ्ट का अधिकतम, शाफ्ट का अधिकतम होगा बीस पॉइंट जीरो टू फाइव, बीस पॉइंट जीरो टू फाइव। तो इसको हम माइनस करेंगे तो माइनस की बड़ी हो जाएगी, तो हमारा आंसर माइनस में आएगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो फोर। तो इसका आंसर होगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो फोर, इसका बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा माइनस वाला। आगे बढ़ते हैं, कोड, कोड ए पार्ट का नाम बताओ, name of part A. Part A, A part का नाम बताना है। तो ये पार्ट जो है देखिए स्पिंडल से जुड़ा हुआ है, तो स्पिंडल हमारा चलेगा तो पार्ट भी चलेगा। ये मूवल जो है ये स्पिंडल से हम समझ गए हैं। निम्न में क्रॉस पेन हैमर बताओ, हमें इसमें बताना है कौन सा क्रॉस पेन हैमर। तो पहले मैं हैंडल लगा देता हूँ, एक हैंडल और दो हैंडल मैंने इसमें लगा दी। ये दोनों ही क्रॉस पेन हैमर है, तो ए एंड बी दोनों आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका कौन सा गियर है ये देखिए, इसमें ये सिंगल हेलिकल गियर है क्योंकि एक तरफ मुड़ा हुआ है इसलिए हम इसे सिंगल हेलिकल गियर कहते हैं। तो इसका सी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में ड्राइवर पुली पहचाने। अभी हम ड्राइवर पुली देखिए डायरेक्शन से पहचानेंगे, इस तरीके से हमारी ये पुली चल रही है और पुली चल रही है तो ये नीचे वाला टाइट हिस्सा है, यानी टाइट हिस्सा है तो ये ये वाली ड्राइवर पुली होगी क्योंकि ये जब खींचेगा तभी हमारा नीचे का बेल्ट टाइट होगा। तो ये वाली पुली ड्राइवर पुली होगी और बी वाली पुली ड्रिवन पुली होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में छायांकित भाग का क्या नाम है? ये छायांकित भाग है, इसे हम क्या कहते हैं? तो इसे हम टॉलरेंस जोन कहते हैं। तो ये इसका जो फोर्थ आंसर राइट आंसर हो जाएगा टॉलरेंस जोन। इसका टूल का नाम बताओ, ये कौन सा टूल है? तो देखिए ये हमारा किसी होल के अंदर जो है लेपिंग कार्य क्रिया करेगा, तो इसे हम बोल सकते हैं सिलेंड्रिकल लिंग रिंग लेप। देखिए इसमें सिलेंड्रिकल रिंग लेप, तो इसमें रिंग लेप दिया गया है, सिलेंड्रिकल नहीं दिया गया है, इसलिए इसका नाम हो जाएगा सिलेंड्रिकल रिंग लेप या रिंग लेप के नाम से जाना जाता है। इसमें पार्ट ए का क्या कार्य है? देखिए रिंग लेप में ए पार्ट का क्या कार्य है, तो ए पार्ट का काम होता है इसके डाया को एडजस्ट करना, तो डाया को डाया को बढ़ाना, डाया को घटाना और चार्ज करना। तो देखिए इसमें डाया को बढ़ाना, तो इसका आंसर हम लगाएंगे डाया को बढ़ाना। वैसे इसके द्वारा डाया को बढ़ाया भी जाता है, घटाया भी जाता है, पर हम इसको डाया को बढ़ाना लगाएंगे। क्यों? क्योंकि जब हम लेपिंग करते हैं तो डाया को धीरे धीरे बढ़ाया जाता है, बढ़ाना बेटर है घटाने की अपेक्षा। और जो बी है ये चार्ज को धारण करने के लिए रहता है। इसका इस टूल का नाम बताइए, तो ये प्लेट है, ये लेपिंग प्लेट है, इसे हम लेपिंग प्लेट के नाम से जाना जाता है। तो लेपिंग टूल इसमें दिया गया है, लेपिंग प्लेट नहीं है। और इसमें जो नाली बनी हुई है बीच में, ये चार्ज को धारण करने के लिए, जिसमें एब्रेसिव पेस्ट को धारण किया जाता है। निम्न में डबल एंडेड ओपन स्पिनर बताइए, तो देखिए डबल एंडेड है और दोनों ओपन है, तो बी आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, चिमनी का हुड बताएं। इसमें चिमनी का हमें हुड बताना है, तो हुड का एक ऐसा टेपर में रहता है जो धुएं को इकट्ठा करता है, इससे बी आंसर चिमनी का हुड राइट आंसर हो जाएगा।
ऑयल कैन मेथड पहचानो, इसमें बताना है कि कहाँ ऑयल कैन मेथड है। तो देखिए इसमें अंगूठा के लिए बना हुआ है डी ऑप्शन में, इसे हम ऑयल कैन कहते हैं। इसमें एक इधर अंगूठा लगा होता है, इसके द्वारा हम फोर्स दे करके ऑयल को निकालते हैं, तो इसका डी आंसर होगा ऑयल कैन. नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन, निम्न में heavy duty circlip, heavy duty देखिए हैवी ड्यूटी का मतलब मोटी तगड़ी, तो ये हैवी ड्यूटी सर्क्लिप है, तो ये आंसर राइट आंसर होगा heavy duty circlip. Next question, निम्न में स्प्लैश लुब्रिकेशन है, तो स्प्लैश लुब्रिकेशन होता है रिंग लुब्रिकेशन। तो देखिए इसमें ये वाला जो है रिंग डली हुई है, रिंग लुब्रिकेशन, चेन लुब्रिकेशन और गियर लुब्रिकेशन स्प्लैश में आते हैं। तो इसका देखिए इसको हम ए समझ लेते हैं, इसको बी समझ लेते हैं, इसको सी समझ लेते हैं, तो इसका सी आंसर राइट आंसर हो जाएगा स्प्लैश लुब्रिकेशन। ये हमारा फोर्स फीड वाला है ग्रीस गन, और ये हमारा ग्रेविटी वाला है पहले नंबर पे जो दिया गया है। नेक्स्ट बेजल क्लैंप पहचानो। देखिए बेजल हम इसको बोलते हैं, इस जो रिंग होती है इसे बेजल बोलते हैं। तो इस बेजल को क्लैंप को लगाने के लिए ये लिया गया है, तो ये आंसर होगा बेजल क्लैंप हो जाएगा, तो फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाएगा। आप देख लीजिए ये आंसर है। बीस नंबर, इस वेल्डिंग विधि का नाम बताओ, ये कौन सी वेल्डिंग विधि है? तो देख लेते हैं, मैं कई बार बहुत अच्छे से आपको बता चुका हूँ कि लेफ्ट वर्ड वेल्डिंग जो होती है वो लेफ्ट की तरफ जाती है और राइट वर्ड वेल्डिंग जो होती है वो राइट की तरफ जाती है। देखिए ये वेल्डिंग किस तरफ जा रही है, ये हमारा राइट हिस्सा है और ये हमारा लेफ्ट हिस्सा है, ये लेफ्ट की तरफ जा रही, तो इस वेल्डिंग का नाम है left word welding. Left word welding ध्यान रख दीजिए। देखिए ये वेल्डिंग होती चली आ रही है इधर से और हम इस तरफ जा रहे हैं लेफ्ट वर्ड वेल्डिंग। ये हमारा जो है इलेक्ट्रोड है और ये हमारी टॉर्च है, तो खैर इससे हमें इस क्वेश्चन में कोई मतलब नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मैंने बता दिया लेफ्ट वर्ड वेल्डिंग के लेफ्ट की तरफ जा रहे हैं। दोस्त ये रहे हमारे 45 क्वेश्चन। यदि आपको हमारे क्वेश्चन अच्छे लगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन ना दबाना भूलें। आज के लिए इतना ही, ओके बाय।